Sahitya Nidhi में आज सुनिए लेखक जयशंकर जी की कहानी सन्नाटा। ये कहानी उनके कहानी संग्रह प्रतिनिधि कहानियों से ली है। कभी कभी ये सन्नाटा कहाँ से आता है? मैं खिड़की के करीब आती हूँ। अभयंकर पार्क के सामने लेटर बॉक्स खड़ा रहता है। निखिल यहीं से अपने पत्र पोस्ट किया करता था। इसके करीब ही पार्क को घेरे हुए फेंस है और बड़ा सा पौराणिक कथाओं में आता बरगद का पेड़। हल्की बूंदाबांदी के बाद की सुबह, भीगे हुए पेड़, चुगते हुए परिंदे, कभी हमारी बालकनी तक आती किसी पेड़ की सरसराहट, कभी परिंदों की चहचहाहट। गर्मियाँ जाने जाने को हैं, बारिश के दिन लौट रहे हैं, मुझे सब कुछ थमा थमा सा, रुका रुका सा जान पड़ रहा है। मानस तैरने के लिए जिमखाने तक गया है, अम्मा पारसी कॉलोनी के पार्क में सैर के लिए। चिंतन सोई हुई है, दूध की बोतलें दरवाजे पर हैं, नल आ रहा है, सुबह के आठ बज रहे हैं और बाहर बहुत कुछ शुरू हो चुका है। सड़कों पर लोगों का आना जाना, फेरी वालों का चिल्लाना, पक्षियों का चहचहाना, वाहनों का गुजरना और इस तरह हर सुबह में उठती आवाज़ें, गूंजता कोलाहल, पर मेरे भीतर और बाहर एक किस्म का सन्नाटा भटक रहा है। बीच बीच में मेरे साथ ऐसा होता रहता है। निखिल अक्टूबर में नहीं रहा और अब जून जा रहा है। किसी तरह नौ महीने बीत ही गए, पर किस तरह बीते ये दिन? दुनिया में कितना कुछ घटता ही रहता है। कहीं बाढ़ आती है, कहीं अकाल, किसी जगह लड़ाई छिड़ी रहती है और किसी जगह महामारी फैली होती है। हर घर में कुछ ना कुछ घटता रहता है। इन सब के बीच, इन सब के बावजूद आदमी का जीना चलता ही रहता है। जीवन के रूटीन का सिलसिला जरा सा भी नहीं थमता। इतना ज़रूर है कि बीच बीच में मेरे जीवन में ऐसा वक्त पिछले आठ नौ महीने में आता रहा है जब मेरा मन उचट जाता है। मेरा मन कहीं भी नहीं अटकता। एक तरह का सन्नाटा मुझे घेर लेता है। निखिल की मौत के पहले भी वो हमारे साथ सप्ताह में एक आध दिन ही रह पाता था। वो जिस कंपनी में इंजीनियर की हैसियत से जुड़ा था, वो जगह जगह पुल बनाया करती थी। निखिल अपनी कंपनी के साथ शहर दर शहर भटकता रहता था। कभी कभार ये भी होता कि उसकी कंस्ट्रक्शन कंपनी का डेरा हमारे शहर के इतना करीब रहता कि वो वीकेंड में या रोज़ ही घर चला आता था। उन दिनों में अम्मा भी सरस्वती विद्यालय में पढ़ा रही थी। तब चिंतन सोलह की और मानस बारह का रहा होगा। उस वक्त मैं भी कुछ दिनों के लिए पड़ोस के मंद बुद्धि बच्चों के स्कूल में नियमित रूप से जाती रही थी।
मेरा मंद बुद्धि के बच्चों को पढ़ाने जाना हो या बच्चों के लिए लिखी गई कहानियों का अंग्रेजी से मराठी में अनुवाद किया जाना, इन सब के पीछे निखिल ही रहा। अनुवाद के इसी काम के लिए घर में टाइपराइटर आया था, एक दो डिक्शनरियाँ खरीदी गईं और छोटी सी डेस्क, कुर्सी और टेबल लैंप भी। मेरे अनुवाद करते वक्त निखिल होता तो बेहतर शब्द खोजने में, वाक्य की उचित संरचना खड़ी करने में मेरी मदद भी किया करता था। अंग्रेजी से मराठी की उस डिक्शनरी के पहले ही पन्ने पर मेरा और निखिल का फाउंटेन पेन से लिखा गया नाम, 21 मार्च का दिन और उस शहर का नाम है जहाँ से निखिल ने इस डिक्शनरी को मेरे जन्मदिन पर खरीदा था। वो अक्सर आप्टे के संस्कृत मराठी शब्दकोश को देखा करता था। ये निखिल का आग्रह और जिद ही रही कि मैंने इयान फ्लेमिंग, ज्यां लकारे और अगाथा क्रिस्टी की उन किताबों को पढ़ा जिन्हें निखिल कैंप की रातों की रोशनी में पढ़ा करता था। जासूसी उपन्यासों और फिल्मों में उसकी दिलचस्पी बनी रही थी और कभी-कभी वो मुझे हिचकॉक की किसी फिल्म, जेम्स बॉन्ड के किसी कारनामे के बारे में देर देर तक कुछ ना कुछ सुनाता रहता था। उसने अपने माता-पिता से रामायण और महाभारत की जिन कहानियों को सुना था, उन कहानियों को उसने अपने दोनों बच्चों को सुनाते रहने का सिलसिला जारी रखा था। निखिल का साथ ही रहा कि मैं और मेरे बच्चे पहाड़ों, नदियों, तालाबों, झरनों और जंगलों के करीब अपना थोड़ा बहुत वक्त बिता सके। उसे जब वक्त मिलता और उसके पास पैसा होता, वो हम सबको लेकर आसपास के किसी मनोरम इलाके के लिए निकल पड़ता। हम इसी तरह कर्मासिरी, तड़ोबा, नगझिरा और कान्हा किसली के जंगलों में जा सके थे। वो अम्मा को चारों धाम तक ले जाने की लालसा लिए हुए रहा था। इस बात की याद से ही अम्मा की आंखें डबडबा जाती हैं। पिछले नवंबर में ही वो अम्मा को बद्रीनाथ ले जाना चाह रहा था और अक्टूबर में ही वो कहीं और किसी अज्ञात जगह के लिए निकल पड़ा। अब अम्मा में पुराना भक्तिभाव नहीं रहा है। कितनी मन्नतें मानी थी अपने लड़के के लिए। अपने इकलौते लड़के का पचास बरस की उम्र में इतने अचानक चले जाना, क्या माँ के लिए इससे भी बड़ा कोई दुख हो सकता है? अपने बेटे के कहने पर ही अम्मा ने अपने संस्मरणों को लिखना शुरू किया था। अम्मा ने कुछ पन्ने लिखे भी और हम लोगों को पढ़कर सुनाए भी थे। अपनी माँ के साठ बरस की हो जाने पर निखिल ने अम्मा को एक लंबा सा मार्मिक सा पत्र लिखा था। मेरे पास ही उसकी लिखी कुछ छोटी छोटी मार्मिक चिट्ठियाँ होंगी जिन्हें वो अपने कैंप के आसपास के डाकघर से भेजता रहा था। अम्मा के कमरे में अब एक मेज है, उस पर निखिल की काली सफ़ेद मढ़ी हुई तस्वीरें रखी हैं। उसके करीब ही निखिल का चश्मा, पेन, लाइटर और वो मफलर जिसे वो अपने आखिरी बरसों में पहनता रहा था और जिसको अम्मा ने बुना था।
आदमी चला जाता है, अपनी चीज़ें छोड़ जाता है। उन चीज़ों के सहारे हम उस आदमी के पास लौटते रहते हैं, उस आदमी को अपने पास लौटाते रहते हैं। निष्प्राण चीज़ें कभी भी नहीं मरती हैं, उनका जीवन कभी भी समाप्त नहीं होता है। अम्मा, तुम स्वेटर क्यों बुनती रहती हो? तुम्हारी आंखें पहले से ही कमज़ोर हैं, इससे अच्छा तुम्हें कुछ पढ़ना लिखना चाहिए। तू कहाँ कहाँ पड़ा रहता है, तेरे पास गर्म कपड़े रहने चाहिए, अम्मा कहती। इतने तो हैं, बाज़ार में भी मिलते हैं। तू चुप हो जा, मुझे अच्छा लगता है। मैं जानती थी कि अपने लिए स्वेटर या मफलर का अम्मा के हाथों बनना निखिल को सुख देता रहा था। कभी कभार अम्मा खाने की कोई चीज़ बनाती तब निखिल न केवल उस चीज़ को ज़्यादा खाता बल्कि अम्मा की तारीफ़ के पुल बांधने लगता। अपने बचपन के उन दिनों को याद करता जब ये लोग पूना से मध्य प्रदेश के इस इलाके में आए आए ही थे। किराए के मकान में रहा करते थे। पिता तब भी नहीं थे और माँ ने पढ़ाना शुरू किया था। माँ की छोटी सी तनख्वाह में निखिल के दादा दादी, उसकी एक बुआ और माँ बेटे का गुजारा होता था। अम्मा स्कूल से लौटकर खाना बनाती थी। निखिल के लिए खाने के प्रति उमंग और दिलचस्पी का कोई दौर रहा तो मध्य प्रदेश के शहर में बीते अपने किशोर जीवन का दौर ही था। वो उन लोगों में आता था जो देर तक, दूर तक अपनी माँ के लिए अपना अनुराग बराबर बनाए रखते हैं। मैं कभी ऐसी नहीं रही, शायद इसीलिए भी निखिल की इस बात को करीब से महसूस करती रही थी। अम्मा तब भी कुछ ना कुछ पढ़ती रहती थीं और अब भी पढ़ती हैं। उनके कमरे में बहुत पुरानी एक आराम कुर्सी है, वे वहीं पढ़ती हैं। एक छोटा सा रैक है जिसमें हिंदी मराठी की कुछ किताबें हैं, इन भाषाओं की कुछ नई पुरानी पत्रिकाएँ। चिंतन अब तक अपने पिता की मौत के सदमे से बाहर नहीं निकल पाई है। वक्त बेवक्त रोने लगती है। इन चीज़ों, तस्वीरों और किताबों को अपने बिस्तर पर रखकर देखती रहती है जिनसे उसके बाबा का रिश्ता रहता आया था। मैं उसे रोने देती हूँ। अम्मा उसे रोने से रोक नहीं पाती हैं और उसके साथ साथ खुद भी रोने लगती हैं। सालिम अली बम्बई में रहते हैं, निखिल ने कहा था। बाबा हम उनसे मिलने जाएंगे, पहले तुम उनके बारे में कुछ जान लो। मैंने उनकी आत्मकथा पढ़ ली है, चिंतन कहती। मुझे भी पढ़ना है, क्या तुम अपने कॉलेज की लाइब्रेरी से ला सकोगी? ज़रूर, पर हम उनसे मिलने जाएंगे। पक्का। और कुछ दिनों के बाद ही निखिल और चिंतन बम्बई गए थे। बूढ़े हो चुके सालिम अली से मिले थे। हिंदुस्तानी परिंदों पर लिखी गई एक किताब बम्बई की किसी दुकान से हमारे घर में उसी वक्त आई थी।
निखिल ने मुझे पहले साइकिल चलाना सिखाया और बाद में स्कूटर चलाना भी। बाज़ार मुझे ही जाना पड़ता था, मैं ही सबको अस्पताल ले जाती और मुझे ही बच्चों के स्कूल कॉलेज में जाना पड़ता। जब कभी निखिल यहाँ रहता तो उसके भी छोटे छोटे काम मुझे ही करने पड़ते। कभी कभार मैं अम्मा को मंदिर, लाइब्रेरी या किसी ऑडिटोरियम तक छोड़ आती और अपने कुछ काम निपटा कर उन्हें घर ले आती। दोनों बच्चों को भी साइकिल चलाना निखिल ने सिखाया था। कभी गर्मियों में हम लोग रोज ही स्विमिंग पूल में तैरना सीखने के लिए जाया करते थे। मैं नहीं सीख सकी, बच्चों ने ज़रूर सीख लिया। मानस अब तक रोज़ ही तैरने के लिए जाता रहा है। उन गर्मियों में निखिल दो महीनों तक हमारे साथ ही रहा था। अम्मा के दाहिनी पैर में तकलीफ़ उतर आई थी और उन्हें रोज़ फिजियोथेरेपी के लिए रामकृष्ण मिशन से जुड़े अस्पताल में ले जाना पड़ता था। कितना कुछ है जो निखिल ने हमारे लिए किया और कितना कुछ था जिसे वो हमारे लिए करना चाहता था। घर के पहले ही कमरे में देश विदेश के नक्शे टंगे थे और उन फाउंटेन पेन से निखिल के बनाए हुए निशान जहाँ हमें जाना था। उसमें लोथल और मोहनजोदड़ो थे तो श्रीलंका और भूटान भी। उसका मन रहा था कि वो कम उम्र में हिमालय को अच्छी तरह घूम ले ताकि बुढ़ापे में उसे पहाड़ियों पर न चढ़ना पड़े। घूमना और बतियाना उसे हिंदुस्तानी चरित्र के बड़े अंश जान पड़ते थे और प्रकृति के लिए अपने लगाव, ज्ञान विज्ञान के प्रति अपने झुकाव के कारण भी वो खुद को हिंदुस्तानी कहा करता था। हमारे पुरखों का भी पहाड़ों, नदियों और पेड़ों से गहरा लगाव रहा था, वो कहता। लेकिन आजकल की ज़िंदगी में ना इतना वक्त है और ना इतना पैसा, मैं कहती। पर अब भी पहाड़ों, नदियों, मंदिरों के आसपास लोगों का तांता लगा रहता है। वहाँ वे धर्म के नाम पर जाते हैं। और फिर निखिल ये समझाने लगता कि हमारे देश में धर्म के कितने ज़्यादा और कितने व्यापक अर्थ रहते आए हैं। अंग्रेजी के रिलीजन और हिंदी के धर्म में कितना बड़ा और कैसा कैसा अंतर है। दूसरे धर्मों से हिंदू धर्म कितना अलग है। निखिल ने इन सब चीज़ों के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा था। उसे दुख होता था कि धर्म को लेकर जो इतनी ज़्यादा राजनीति होती रहती है, धर्म के नाम जो इतना खून खराबा होता है, उसके पीछे वे लोग होते हैं जिन्हें ना अपने ना दूसरों के धर्म का ठीक ठाक ज्ञान होता है। मैं सोचती थी कि ये आदमी न कभी पूजा पाठ करता है, न कभी मंदिर जाता है, पर धर्म के बारे में कितनी सारी जानकारियाँ रखता है, कितना ज़्यादा जानता है। तुमको कभी सोचना चाहिए कि दूसरी सभी सभ्यताओं के देवी देवता भुला दिए जा चुके हैं, लेकिन हमारे देवी देवता अब भी पूजे जा रहे हैं। अब भी बद्रीनाथ और केदारनाथ में भीड़ लगी रहती है। मैं इन सब बातों पर खूब सोचना चाहता हूँ, इनके बारे में पढ़ना चाहता हूँ।
ये सब मुझे अब याद आता है जब कभी वो अपने देश, धर्म, समाज और इतिहास के बारे में कुछ कहना शुरू करता, तब तब वो उत्तेजित हो जाया करता था। मैं समझती सब कुछ थी, पर समझ में मुझे बहुत कम आता था। फिर मुझे घर के आधे अधूरे कामों की चिंता बनी रहती, अम्मा और बच्चों के लिए भी वक्त निकालना पड़ता। कभी नल आ जाता तो कभी बिजली चली जाती, कभी दूध वाला पुकारता तो कभी नौकरानी बेल बजाती, कभी निखिल के लिए टिफ़िन तैयार करना होता तो कभी अम्मा की आंखों में ड्रॉप डालना। ऐसे में ग्रीक देवताओं, ईरानी सभ्यता और दारा शिकोह की बातें किसी दूसरी दुनिया, किसी दूसरे वक्त की बात जान पड़ती। मैं आज सोचती हूँ कि हम सबका जीवन कितने सारे लोगों से घिरा हुआ रहता है। हम अपने जीने के लिए किन किन जगहों पर नहीं जाते हैं। स्कूल, अस्पताल, बैंक, बाज़ार, स्टेशन, मंदिर, लाइब्रेरी जैसी जगहों में हमारा कितने कितने लोगों से पाला पड़ता है, पर सचमुच में हमारा जीवन कितने कम लोगों से बनता है, कितने कम लोगों से प्रभावित होता है। ऐसा सबके साथ ही होता होगा। किसी का भी रहना, किसी का भी चले जाना बहुत ही कम लोगों के लिए घटना या अनुभव बनता होगा। इस तरह किसी की भी दुनिया, किसी की भी एकदम सच्ची, निजी और आत्मीय दुनिया आठ दस लोगों से भी कम लोगों से बनती होगी। पर यह भी सच है कि इन आठ दस लोगों को पाने के लिए भी बहुत सारे लोगों को जानना पड़ता है, बहुत सारे लोगों को सुनना पढ़ना होता है, जगह जगह के अलग अलग आदमी से रिश्ता बनाना पड़ता है। निखिल चाहता भी रहा था कि हम अपने घर में भी एक दूसरे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जीवन साझा करते रहें, हम बाहर के लोगों से बराबर मिलते बतियाते रहें, नई नई बातों, नए नए लोगों से जुड़ने का सिलसिला हमारे साथ बना ही रहना चाहिए। वो खुद लोगों से मिलता, तरह तरह के लोगों से मिलना पसंद करता रहा था और वो मुझे, अपने बच्चों को, अपनी माँ को दूसरों के साथ जुड़ते हुए देखकर खुश हुआ करता था। चिंतन जवान हो रही थी। सुबह सुबह अपना बायनाकुलर लिए हुए बॉटनिकल गार्डन में पक्षियों को देखने के लिए जाती रही थी। वहाँ वो अजनबी लोगों से मिलती रहती थी। मैं उसे पराये लोगों से ना घुलने मिलने की हिदायतें देती और निखिल उसे इन बातों के लिए प्रोत्साहित करता। उसका सोचना था कि आदमी और औरत के बीच के रिश्तों में सहजता होनी चाहिए। वो कहता था कि जब तक औरत आदमी के बीच के संबंधों में सहजता नहीं आएगी तब तक ये दुनिया नीरस ही बनी रहेगी। हमारे 25 बरस के वैवाहिक जीवन में मैंने कभी उसे इस तरह नहीं जाना कि वो मुझ पर संदेह कर रहा है। किसी के साथ मेरा बोलना बतियाना उसे अच्छा नहीं लग रहा है। उसके कुछ मित्र रहे जो मेरे साथ भी दोस्तों की तरह रहे, मुझे नीला या नीलू कहकर पुकारते रहे, मेरा मजाक उड़ाते रहे, मेरे साथ घूमने के लिए निकलते रहे।
कितनी फिल्में हैं जिन्हें निखिल के मित्रों के साथ देखा है, कितने कंसर्ट हैं जिनमें मैं अकेली ही जाती रही हूँ। मैं उससे फ़ोन पर बताती कि शहर में अमुक लेखन का व्याख्यान हो रहा है, कोई भरतनाट्यम की नर्तकी का नाच है, विमल राय या गुरुदत्त की फिल्मों का प्रदर्शन हो रहा है और कुछ देर के बाद ही उसका फ़ोन आता कि मुझे जाना चाहिए। अकेले जाने का मन हो तो अम्मा, चिंतन या उसके किसी मित्र के साथ निकल जाना चाहिए। मरते मरते तक उसका ये प्रयत्न बना ही रहा कि हम कुछ अच्छी बातों से जुड़ने की कोशिश करते रहें। उसकी मौत के वक्त भी उसके आग्रह पर ही हम अस्पताली पार्क में चले गए थे। वो बरसों पुराना अस्पताल था। बीसवीं सदी की शुरुआत में अंग्रेज मिशनरियों ने उसकी शुरुआत की थी। निखिल खिड़की से उस पार्क को देखता रहा था और वो चाहता था कि हम लोग अपना कुछ वक्त वहाँ गुजारें। नर्स के पुकारने पर हम लोग वार्ड में पहुँचे थे और तब तक सब कुछ समाप्त हो गया था। इतने सालों में इकट्ठा हुआ, इतनी मेहनत से खड़ा किया गया सब कुछ कितनी जल्दी जल्दी, किस बेरहमी के साथ समाप्त हो जाता है। काल के उस काम को हम सिर्फ देख ही पाते हैं। मृत्यु एक किस्म के मौन को जन्म देती है। किसी अपने की मौत के बाद से बचे हुए लोगों के बीच एक तरह का सन्नाटा उतरने लगता है। ये सन्नाटा कभी बढ़ता है, कभी घटता है। ऐसा सन्नाटा मृतक के घर में अपना घर बना लेता है। मृतक के घर में रहते रहते उस सन्नाटे को वो अपना ही घर जान पड़ता है। इसलिए वो अपनी मर्जी के मुताबिक कभी मेरे पास आकर बैठ जाता है, कभी चिंतन के साथ बतियाता है और कभी अम्मा के सिरहाने खड़ा होता है तो कभी मानस के साथ निकल पड़ता है। मैंने इस सन्नाटे को पहली बार जाना है। मेरी पैंतालीस बरस की उम्र में अपने किसी बेहद अपने की जिस मौत को मैंने जाना और सहा है, वो निखिल की ही मौत है। आदमी अकेले नहीं मरता है, उसके साथ साथ दूसरे लोग भी मर जाते हैं, दूसरी चीज़ें भी अपना जीना छोड़ देती हैं। कहाँ पढ़ा था मैंने इस वाक्य को? पढ़ा था या सुना है? सुना ही होगा। निखिल से कितना कुछ सुनती आई थी। हम दोनों ही सुबह शाम सैर पर जाना पसंद करते रहे थे। सैर के वक्त निखिल बोलता चला जाता, मैं सुनती चली जाती। फिर निखिल और चिंतन के बीच ऐसी बातचीत होने लगी। अम्मा ने रिटायर होने के बाद देर देर तक पढ़ना शुरू किया। जब कभी निखिल के दोस्त घर आते तब तब राजनीति, इतिहास, धर्म, सभ्यता और संस्कृति को लेकर कोई ना कोई बातचीत शुरू हो जाती। कभी कभार बहसें भी होने लगती। मैं सब सुनती रहती।
निखिल के इतने ज़्यादा जानने समझने को लेकर मेरे मन में उसके लिए आदर और अनुराग जागता और अपने लिए अभिमान। आखिर निखिल के ऐसा होने में मेरी अपनी भी भूमिका रही थी। वो अपने पैसों से किताबें खरीदता रहा था, यात्राएं करता रहा था और हमारे पास ना सोना रहा ना बैंक बैलेंस। हम एक पुराने मकान में अपने जीवन गुजारते रहे। घर में किसी के भी पास कभी भी बहुत ज़्यादा कपड़े नहीं रहे। घर का खाना साधारण सा खाना रहा। ये सब मैंने सोचा समझा था, ये सब मैंने किया था। मैं दोनों बच्चों को पढ़ाती रही। घर के ज़्यादातर कामों की जिम्मेदारी मैंने ही ले रखी थी। इन सब में मेरा अपना सुख था। ऐसा सब कुछ मैंने अपने मन से किया, अपनी तसल्ली के लिए किया। मैं कुछ और करती, मैं किसी दूसरी दिशा में बढ़ती, तब भी निखिल ने मेरी बात सुनी होती। मैं ही उसे नहीं, वो भी मुझे सुनता रहा था। कहाँ गई उसकी वो आवाज़? अब कौन उसको और उसकी सुनता होगा? वो किन लोगों से, किन विषयों पर कहाँ बैठा हुआ बातचीत और बहस कर रहा होगा? मेरे इन और ऐसे सवालों का जवाब निखिल ही दे पाता था। अब निखिल नहीं है और मेरे साथ सवाल हैं, मेरे साथ सन्नाटा है। कभी-कभी ये सन्नाटा कहाँ से आता है? अभी आप सुन रहे थे जयशंकर जी की लिखी हुई कहानी सन्नाटा।